कुछ करिए कुछ करिए, नस नस मेरी खोले, हाय कुछ करिए। कुछ करिए कुछ करिए, बस बस बड़ा बोले, अब कुछ करिए। ओ कोई तो चल जिद फड़िए, तू बेतरिए या मरिए, हाय कोई तो चल जिद फड़िए।
चलिए एक और नई स्टूडेंट से मिलते हैं, श्रेया से, जो कि दिल्ली से हैं और इनका ऑल इंडिया रैंक AIR रैंक 83 है। तो श्रेया, सबसे पहले आपको 83 रैंक के लिए बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir. Sir ये सब सिर्फ आपकी वजह से, मेरी फैमिली और मेरे फ्रेंड्स, इनकी वजह से ही हो पाया है।
तो श्रेया, मैं आपके बारे में, श्रेया अपने बारे में बताएंगी कुछ, उसके पहले मैं बता दूं कि श्रेया ने इस साल ड्रॉप लिया था। लास्ट ईयर इन्होंने आईआईटी जैम भी क्लियर किया था, बट ड्यू टू सम उनका वो अभी बताएंगे कि क्यों नहीं किया। उनको लगा शायद कि उससे ज्यादा अच्छा वो टेक्निकल फील्ड में या एमसी फील्ड में कर पाएंगे, इसलिए ड्रॉप किया और इस साल पूरी मेहनत के साथ प्रिपरेशन की और 83 रैंक अचीव की। तो श्रेया, आपकी जो सक्सेस जर्नी है और एक तरह से जो आप पहले एमएससी का मन बना रहे थे आईआईटी जाके और फिर एकदम स्विच करके आप सॉफ्टवेयर लाइन में आए, तो ये जो इंटायर जर्नी है मैं चाहूंगा आप जरूर शेयर करें, क्योंकि कई लोग जो कंफ्यूज होते हैं उनको इस सेशन से कहीं ना कहीं गाइडेंस मिलता है।
हाँ, so sir I was a physics honour student from University of Delhi. तो सेकेंड ईयर में आके सब जैम का बहुत क्रेज रहता है, तो मैंने भी जैम की तैयारी स्टार्ट कर दी थी। उस टाइम मुझे NIMCET के बारे में इतना कुछ पता नहीं था, तो जैम की तैयारी की, जैम क्लियर किया, JAM physics, JESS physics clear किया। फिर उसके बाद धीरे-धीरे जब एडमिशन्स लेने का टाइम आया, तो जब तैयारी के बीच में ही I was about to realise कि यहाँ मेहनत बहुत है और आउटकम बहुत कम। लाइक like, आगे आपको पीएचडी, पोस्ट डॉक ये सब करना है और उसके बाद भी प्लेसमेंट्स का लाइक इंडिया में तो बहुत कम, स्टाइपेंड भी ऐसे देते हैं कि लाइक इससे ज़्यादा तो मैं अगर कहीं और किसी जगह मेहनत करूंगी, I get a more good offer और more good job. So because of that थोड़ा टाइम लगा मुझे बिकॉज ये डिसीजन लेने में, but I took that decision. So I dropped I drop from colleges and मैंने फिर एमसीए की तैयारी स्टार्ट की, NIMCET की। और मेरे लिए एक प्लस पॉइंट ये था NIMCET की तैयारी करने के करते टाइम कि as I was a physics honour student, तो मेरे लिए मैथ्स एक हमेशा से मेरा स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट रहा है, क्योंकि फिजिक्स में मैथ्स बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहता है। और दूसरा ये था कि मैंने जैम फिजिक्स की तैयारी की थी, तो मेरे लिए एमसीए की तैयारी करना इतना एग्जॉस्टिंग नहीं था। To be honest I enjoyed my MCA NIMCET preparation, क्योंकि फिजिक्स में बहुत ज़्यादा कंज्यूमिंग कंज्यूम करना पड़ता है अपने आप को। एमसीए में it was about fun, maths is about fun, practice and all. तो ये मेरी जर्नी रही थी। शुरू में फैमिली थोड़ा शॉकिंग रही कि अचानक से इतने सिक्योर तुमने सब लाइक क्लियर भी कर लिया, अब एडमिशन लेने की बारी आ रही है, अब तुम छोड़ रही हो। बट मुझे खुद पे ट्रस्ट था कि आई आई कैन डू, अगर मैंने ये कर लिया तो आई कैन डू. और मेरे को यही लगता है कि सबको अगर अपने पे ट्रस्ट है तो उनको जस्ट एक रिस्क ले लेना चाहिए।
बिल्कुल सही बोला श्रेया, वो तो आपके चेहरे से खुशी दिख रही है। और क्या होता है, जब एक सक्सेस मिलती है तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस भी जनरेट होता है। और बिल्कुल सच बात बोली। इनफैक्ट श्रेया मैं बताऊंगा, अभी कुछ बच्चे आए थे मेरे पास, वो जैम को लेके और एमसीए को लेके काफी कंफ्यूज थे। मैंने कहा कि जैम में केवल मतलब एमएससी जब भी करो जब आपको एमएससी, एमफिल, पीएचडी और बिल्कुल रिसर्च में जाना है, बिल्कुल आइसोलेटेड, देख के मत करो।
हाँ।
कई लोगों को ऐसा लगता है जैम दे रहे हैं हम भी दे दें, तो ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम होती है।
हाँ। अगर आप बहुत डेडिकेटेड हो कि आपको रिसर्च में जाना है, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको कितना स्टाइपेंड मिल रहा है या फिर आप क्या एन्जॉय कर पाओगे या नहीं, तो गो फॉर इट, जैम करो तो तब जाओ। लेकिन अगर नहीं आपको है कि हाँ, मुझे आउटकम भी चाहिए, मुझे मुझे मनी चाहिए, ऑब्वियसली आजकल सब सोचते हैं, तो हाँ, तो जस्ट थिंक अबाउट इट कि आप क्या करना चाहते हो, आपको क्या चाहिए लाइफ में।
तो बहुत ही अच्छी बात है। इनफैक्ट आपने बहुत कम वर्ड में बहुत सारी चीजें बता दी। फिर भी मैं चाहूंगा श्रेया कि आप अपने जूनियर्स को क्या मैसेज देना चाहोगे। अच्छा एक बात बताओ, वो मैसेज के पहले आप लोग, आप जब टेस्ट देते थे तो टेस्ट देते समय कभी स्कोर आपका अप डाउन, क्योंकि हर लेवल पे मैंने टेस्टिंग करी है, पेपर के एनालिसिस बहुत अच्छे से हुए, तो जब कभी स्कोर अप डाउन होता था तो उसको कैसे हैंडल करते थे और एनालिसिस कैसे करते थे?
यस।
ये हर बच्चा चाहता है, उसका बड़ा कंफ्यूजन होता है कि एनालिसिस कैसे करना चाहिए।
सर, आपकी मॉक टेस्ट सीरीज ने तो मुझे सबसे ज़्यादा हेल्प करी है, सबसे ज़्यादा। लाइक सब जैसे आप बोलते थे कि मॉक टेस्ट में मार्क्स अगर कम भी आ जाएं तो उसको लेके दिल पे नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि मेन तो NIMCET है, NIMCET में आपके क्या मार्क्स क्या रैंक आ रहे हैं। और टू बी ऑनेस्ट मैं कभी आपके टॉप 50 स्टूडेंट्स में नहीं आई हूँ मॉक टेस्ट सीरीज में, मैं कभी नहीं आई हूँ, एक दो बार आई होंगी मुश्किल से। मैं हमेशा एक एवरेज स्टूडेंट रही थी मॉक टेस्ट सीरीज में, और मैं उसको लेके कभी दिल पे नहीं लगाती थी। मेरे को ये होता था, जैसे आपने बताया था कि एनालाइज कैसे करना है, आप अपनी गलतियां पकड़ो, किन क्वेश्चंस को आपको पकड़ना है, किन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है, और उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो-, होता है आपको किन क्वेश्चंस को छोड़ना है, कि इसको ये टाइम, ये टाइम लगाएगा बहुत ज्यादा, इसको छोड़ना है। तो ये समझना जब आप समझ जाओगे तो तब हो जाएगा। और कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं, एक होता है क्वेश्चन सॉल्व करना, एक होता है क्वेश्चन को देखना और फिर ये देखना कि हाँ ये मैं कितने तरीकों से सॉल्व कर सकता हूँ और सबसे ईजी तरीका कौन सा है इसको सॉल्व करने का। तो ये सब मैंने आपसे, आपकी वीडियो सॉल्यूशंस, आपकी टिप्स एंड ट्रिक्स, ये सब तो आपने ही सिखाया है सर।
तो श्रेया, आपका जूनियर्स को लेके क्या मोटिवेशन होगा, क्या आप उनको मैसेज देना चाहोगे?
सर मैसेज मैं यही देना चाहूँगी, पहला कि एग्जाम से पहले रिजल्ट की टेंशन लेने से सिर्फ रिजल्ट खराब होता है। एग्जाम से पहले रिजल्ट की टेंशन तो लेनी ही नहीं चाहिए। और, अ, दूसरा सर ये कि किसी भी चीज़ को ना एग्जाम से पहले दिल पे नहीं लगाना चाहिए कि हाँ एनआईटी ट्रिची सर्च, क्योंकि मैंने ऐसा नहीं किया। मेरे बहुत फ्रेंड्स थे जो ऐसा करते थे, एनआईटी ट्रिची के बारे में फुल इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और लाइक यहीं जाना है, ये करना है, ये सब चीज़ें होती हैं एग्जाम के बाद करने वाली, क्योंकि अभी ये सब करने से सिर्फ टाइम वेस्ट होता है। और दूसरा, हमेशा अपने आप को पॉजिटिव रखो, ऐसे मत सोचो कि मेरे को एक दिन में 10 घंटे पढ़ना है, नहीं, शुरू में कभी कोई 10 घंटे 12 घंटे नहीं बैठ के पढ़ता है।
कंसिस्टेंसी बनाओ, एक दिन में 6 घंटे पढ़ा और अपने आप को ऐसा बोलो कि हाँ, I am proud of myself, मैंने आज 6 घंटे अच्छे से पढ़ाई करी है, कल मैं और ज़्यादा करूँगा, उससे कल मैं और ज़्यादा करूँगा। It's it always about consistency. ऐसा नहीं है कि आप एक दिन में 10 घंटे पढ़ोगे और दूसरे दिन पढ़ोगे ही नहीं तो you will gonna get rank.
बहुत अच्छी बात बोली श्रेया। कई बच्चे ऐसा करते हैं, कई बच्चे मुझे मैसेज भेजते हैं सर एग्जाम के पहले भी कि त्रिची, सूरत का इलाहाबाद में कौन सा अच्छा, मैं बोलता हूँ कौन सा मिला आपको, वो फिर लिखते हैं कि सर अभी तो एग्जाम ही नहीं हुआ।
यही।
मैंने कहा जब जो चीज आपके हाथ में नहीं है पूछो मत, कोई भी चीज का जब भी पूछना चाहिए जब वो आपके हाथ में हो, उसके पहले पूछना मतलब आप कहीं ना कहीं अपने आप को चीट कर रहे हो और सर्च करके कोई मतलब नहीं होता।
<chuckles> है ही नहीं। Yes sir. हाँ।
बिल्कुल सच बात है,
कोई मतलब नहीं है। ये सब रिज़ल्ट के बाद कि अब आपको क्या मिल रहा है, ये सब आप बाद में देखो कि हाँ, अब मेरी ये रैंक है, ये सब मेरे को अब मिल रहा है, अब मैं इस बारे में सर्च करूँगा। बहुत टाइम होता है 1 महीने में, आराम से बैठ के सर्च करो। और दूसरा ये कि फै फैमिली एंड टीचर्स तो आपको सपोर्ट करते ही हैं। मैंने अपनी प्रिपरेशन जर्नी में ये देखा कि फ्रेंड्स एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट की पार्ट प्ले करते हैं। बिकॉज़ ऐसा होता ही नहीं है कि आप प्रिपरेशन कर रहे हो और आप कभी पैनिक ना करो। कभी-कभी हो जाता है कि पैनिक हो जाता है। तो आप फैमिली टीचर्स के पास नहीं जाते हो, आप अपने फ्रेंड्स के पास जाते हो, उन्हें उन्हें मैसेज करते हो, उन्हें कॉन्टैक्ट करते हो।
बिल्कुल
तो मेक श्योर कि आपके आस-पास जो आपका फ्रेंड सर्कल हो उस टाइम पे, वो आपको पॉज़िटिव वाइब्स दे, पॉज़िटिव एनर्जी दे, आपको ऐसी बातें बोले जो आपको सूदिंग लगे अंदर से और आप काम हो जाओ। मेरा फ्रेंड सर्कल वैसा ही था तो ये मुझे बहुत हेल्प करी ये चीज़। मैं पैनिक होती थी, मैं उनको मैसेज करती थी, तो they keep me calm and ये मेरे लिए बहुत, बहुत ज़्यादा। और एक बात मैं अभी बोलूँगी, मेरे एक फ्रेंड ने कहा था कि एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो ऐसा लोगों को बाहर से ऐसा नहीं लगे कि एग्ज़ाम देने जा रहे हो, ऐसा लगे कि शादी में जा रहे हो। ऐसे जोश से एग्ज़ाम देने जाना है, बिल्कुल टेंशन लेनी ही नहीं है एग्ज़ाम की।
बहुत बहुत अच्छी बातें बोली हैं श्रेया। मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि आपका जो ये सेशन बच्चे जब देखेंगे तो कहीं ना कहीं मोटिवेट होंगे। और बिल्कुल सच बात है, हमें अपने इनपुट देना है, अपने आप को रोज अप्रिशिएट करना है, काउंसलिंग करना है हमेशा। ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि दस घंटे पढ़ना है, इंपॉर्टेंट ये जितने घंटे पढ़ रहे हैं उसमें कितना गेन कर रहे हैं। और वो आपकी बातों से झलक रहा है कि आपने कम घंटे पढ़ के भी और पढ़ाई में इंजॉय किया है। जो मैंने सबसे ज्यादा अभी स्टार्टिंग से अभी जो फील कर रहा हूँ, जो मुझे बड़ी खुशी होती है, जैसे मैं पढ़ाने में बहुत इंजॉय फील करता हूँ, मतलब बहुत ही, इसलिए मुझे पता नहीं चलता कब दो ढाई तीन घंटे हो जाते हैं। और वही बात मैं बच्चों से चाहता हूँ, इंजॉय फील करो तो आपको बर्डन नहीं लगेगा। आप बोझ जैसा कि पढ़ना ही है, रिजल्ट नहीं आएगा तो क्या होगा, वहीं पे बच्चे गड़बड़ कर देते हैं।
यस सर, मैंने भी कभी मैंने कभी आज तक 7 घंटे से ज़्यादा नहीं पढ़ा है, प्रिपरेशन में कभी नहीं पढ़ा है। मैं हमेशा लेकिन मेरा ये होता था हर एक चीज़ का बैलेंस रखना है, अपनी हेल्थ का भी बैलेंस रखना है। मैं रोज़ वॉक पे भी जाती थी शाम को 1 घंटा और मेरे को वेस्ट ऑफ टाइम नहीं लगता था। अगर आपकी हेल्थ ही ठीक नहीं होगी, आप अपना कैसे दोगे आउटपुट? आप परफॉर्मेंस कैसे कर पाओगे? तो ह हर चीज़ का एक बैलेंस रखो। अगर हेल्थी रहोगे तभी आप जाके तभी आपके माइंड में भी आप पढ़ पाओगे, आप अच्छे से अपना आउटपुट दे पाओगे। तो हर चीज़ का एक बैलेंस रखो और कंसिस्टेंसी इज़ द की। अगर आप 6 घंटा भी पढ़ रहे हो, 7 घंटा भी पढ़ रहे हो, आपको ये होना चाहिए कि हाँ, मैंने आज कुछ सीखा है, कुछ एक नई चीज़ सीखी है, चाहे वो कुछ भी हो। तो आपको खुद से सैटिस्फैक्शन होना चाहिए। जब तक आपको खुद से सैटिस्फैक्शन नहीं हो रहा है, तब तक कीप ऑन स्टडीइंग। जब आपको खुद से सैटिस्फैक्शन हो जाए कि हाँ, आज मैंने पढ़ लिया, आज का इतना काफ़ी है, अब मैं सो सकता हूँ। और एक सुबह जल्दी उठो। <laughs> ये ये मैंने बहुत सीखा है।
बहुत बहुत अच्छी बात है।
<chuckles>
मैं भी सुबह बहुत जल्दी उठने वाला हूँ, रेगुलर वो सब।
हाँ।
अब मैं एक और बात बोलूंगा, अब आप एनआईटी जाएंगे ना तो आपको बच्चे वहां पे बहुत आलसी मिलेंगे, सुबह उठ नहीं रहे, लेट सो रहे हैं।
हुँ।
तो मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि आप अपनी ये रूटीन एक्सरसाइज बंद ना करें, आप उनके साथ सोए नहीं बल्कि वो आपके साथ उठे और वॉक करें, क्योंकि फिटनेस बहुत इंपॉर्टेंट की किसी भी सक्सेसफुल पर्सन के लिए पहली की है स्ट्रॉन्ग फिटनेस, फिर बाकी सब चीजें आती हैं।
Yes sir.
और कोविड ने भी हमें यही सिखाया कि हमें पहले अपने आप को फिट रखना है, क्योंकि सब चीजें सेकेंडरी, फिट नहीं है तो कैसे। तो आप एनआईटी में जाके मैं होप करूं कि आपको लोग फॉलो करें, जब आप सुबह दौड़ रहे हो तो लोग आपके पीछे दौड़े, ऐसा ना हो कि आप वो सो रहे हो तो आप भी सो जाओ।
<laughs> नहीं, नहीं सर, ये मेरी आदत अब पड़ चुकी है। बड़ी मुश्किल से मैंने सुबह जल्दी उठने की आदत डाली थी और अब मैं इसको नहीं जाने दूँगी बिल्कुल। <chuckles>
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, थैंक यू बेटा, and once again all the best. और जो आपसे बात करी उससे मैं बिल्कुल क्लियर हूँ, आप लाइफ में बहुत बहुत अचीव करने वाले हो, बहुत आगे जाने वाले हो। ऐसे ही आगे बढ़ो और ऐसे ही खुश रहो। कभी भी कितना भी प्रॉब्लम हो पर उसको हैंडल हमेशा हैप्पीनेस के साथ करो तो वो जल्दी सॉल्व होगी। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, all the best and congratulation.
Thank you sir. Thank you sir, thank you so much.